नमस्कार दोस्तों, KIRTI ZAYKA में आज हम बनाएँगे Kaju Katali, जो कि बहुत ही इजी इसको बनाना और बहुत ही कम समय में बन जाता है। इसे हर त्यौहार पे खाना हम पसंद करते हैं, चाहे वो राखी हो, होली हो, दिवाली हो, दशहरा हो और नया साल का पर्व हो। तो चलिए इसको हम बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम शुगर सिरप तैयार करेंगे। तो यहाँ हाफ कप 125 ग्राम शुगर और वन फोर्थ कप पानी, 60 एम एल पानी। इससे हम शुगर सिरप तैयार करेंगे। जब तक शुगर मेल्ट होगा तब तक हम काजू का पेस्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ हमने फ्रिज से ठंडा काजू लिया है 250 ग्राम। इसे हम मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करेंगे। अब इसे हम छान लेंगे। इसे हम फिर से ग्राइंड करेंगे। हमें Kaju Katali के एकदम फाइन काजू पाउडर चाहिए, तो इसे हम मिक्सर ग्राइंडर में फाइन ग्राइंड करेंगे। तो शुगर गल चुका है। अब इसमें हम काजू पाउडर को डालेंगे और इसे लगातार चलाते जाएँगे। हाफ टी स्पून इलायची पाउडर और वन टेबल स्पून देसी घी इसमें हम मिक्स करेंगे और इसे लगातार चलाते जाएँगे। तो अब हमारा Kaju Katali रेडी होने वाला है। अब हम बटर पेपर पर देसी घी अप्लाई करेंगे और इसे हम अब चेक करेंगे। अगर Kaju Katali का पेस्ट जमने लगे तो इट मीन्स कि बर्फ़ी हमारी तैयार है। अब हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए बटर पेपर पर रख देंगे। तकरीबन पाँच मिनट के बाद इसे हम प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और लगातार मिक्स करते चलेंगे। अब इसे बटर पेपर पर हाथों में घी लगाकर और बेलने में घी लगाकर अच्छे से बेल लेंगे। कोशिश करेंगे कि हम स्क्वायर ही इसको बेलें, तभी Kaju Katali का परफेक्ट लुक आएगा। और आपको अब हम थिकनेस बताते हैं, इतना थिक बहुत है। हमने यहाँ एक स्केल लिया है, इसी से हम Kaju Katali की कटिंग करेंगे। Kaju Katali को हमें डायमंड शेप देना है, इसलिए हम पहले सीधा सीधा कटिंग करेंगे, फिर हम क्रॉस कटिंग करेंगे। इससे डायमंड शेप एकदम परफेक्ट आएगा। तो देखिए एकदम रेडी हो गया है। अब इसे ठंडा कर देंगे। तकरीबन पाँच मिनट बाद इसको हम सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। तो देखिए एकदम परफेक्ट डायमंड शेप हमारा Kaju Katali तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स बनाइए इसको अपने घर पे और लाइक करिए मेरी इस रेसिपी को और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, जिससे मेरी रेसिपी के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके।